एक्ट में बदलाव को लेकर कमर्शियल वहन संगठन तीन जनवरी को हरताल पर जाने वाले थे लेकिन देराद दिल्ली में ट्रांस्पूर्टर्स की सरकार के साथ वी बादचीत के बाद देश के लगवक सभी वहन संगठन प्रदर्शन से बाहर हो गए थे लेकिन ज्वैपुर में कुछ कमर्शियल वहन संगठन अपनी मांगों पर आड़े होए हैं हाला कि कल 18 ऐसे संगठनों का दावा किया जा रहा था लेकिन आज 14 संगठन ही प्रदर्शन में शामिल बताए गए है ये पूरा मामला आकिर कहां आठका है जानने के लिए कमर्शिय ने प्रदर्शन और हटाल को वापस ले लिया था लेकिन अभी भी राजस्तान में 14 संगठन जो है वो लगातार जो है वो बने वह इनका कहना है कि हम प्रदर्शन जारी रखेंगे जब तक कानून को वापस नहीं लिया जाएगा कुछ ड्राइवर्स के संगठन हमारे साथ प से यहल पारित हुआ है कानून उस गानून के अगर कानून पास करते तो हम यहां से चुनके बेचते हैं उनको इसतीज का मुद्दा उटाना यह इंपरट बड़सें ऐसी नोबत आती है जो आदमी 10,000 में महीना कमा रहा है, बुरा मतमारा है, बाहिए साथ सुक्री दो साल बाद को समयने बाद एक्सिडेंट हो गया, दस साल जेल में रहेगा हो, मेरा नाम सुमेर सिंग खंगार हो थे, और मैं जैपुर्ट, मैं ट्राइक मैं ड्राइवर हूँ, एसोशियन से जु और इनका साफ तोर पर कहना है कि कंफ्यूजन की जगे, ये साफ किया जाए कि कानून को वापस के लिया जाए, क्योंकि एक ड्राइवर जो 10 से 15,000 रुपे की तंखा पाता है, वो इतना बड़ा जुर्माना कहां से चुपड़ेगा, कैमरा में अविलाश की साथ, आसिव ख क्लेक्टर से मुलाखात की, इसके बाद प्रादेशिक परिवहन निगम के अधिकारी उन्हें सभी चालकों को खानून को लेकर जान करे दी हैं, उन्होंने कहा कि इस कानून को लेकर केंदर की सरकार की ओर से विचारवी मर्श किया जाएगा, आल इंडिया सरकार में विरोध प्रदेशन और चक्का जाम जैसे इस्तितियां बन गई थी, जिसके चलते अजमेर में बस और टैक्सी यूनियन के ओर से तीन जनवरी को यातयाद बंद रखने का अवान किया था, वहीं सरकार के नए हिटेंडरन खानून के अभी रोक लगाने के बाद स सभी स्थान उपर बंद के अवान को वापस ले लिया गया, यूनियन के पदादिकारियों ने बैठे के बाद ये फैसला किया, जुरान शायर में यातयाद के हालातों का जाइजा लिया है हमारे समवादाता ने हिट एंडरन खानून के विरोध में नीजी बस चालकों की हर्टाल को लेकर के तीसरे दिन जिला कलेक्टर ने बैठक लिया है कलेक्टर सभागार में आज़ित इस बैठक में बस और ट्रक एस्सेशन के पदादिकारी और चालक शामिल हुए इस दुरान कलेक्टर एस्पी डे ने कानून के प्रावधानों से चालकों को परिचित करवाया है आपको बता दें कि कानूनों को आम जनका हितेशी बताते हुए संगटन से हर्टाल खत्म करने की अपील की गई है बस यूनियन और ट्रक यूनियन अदेक्शों ने हर्टाल खत्म करने पर भी सहमती प्रकट की है जुरान जिला कलेक्टर ने बताया कि सरकार ने अभी नए कानून को होल्ड पर रखा हुआ है करोली में भी आपसी समन्वे बनाने बाच्चूीत और नए कानून को समझाने की प्रक्रिया चल रही है इसे लेकर प्रिशासन की तरफ से कदम उठाया गया जिला कलेक्टर ने ड्राइवर्स के साथ बैठर की है और इस कानून को लेकर च्वर्चा की है भारतिया नया है सहीता जो अभी नया ही पार्लिमेंट में पास हुआ है जो एक कुछ प्रावधानों को लेकर जो इशूद आ रहे थे और में इशू जो डिसकस हुआ वो यही था कि जो सेक्शन एक सो दो सब्सक्रावधानों को लेकर जो एप्रियेंशन से उस पो क्लियर किया गया और साथी साथ हमने अपील करी है असोशेशन से कि वो काम पर लोट जाए हमने बुलाया गया था किलापरिशाशन के साथ हमारी वारता हुई है और इस वारता में जो रागता डवलोप्मेंट बताया गया है वो हमारी जानकारी में है हम लोग भी अपने प्रदेश के पदादिकारियों से और चालक पर चालकों से सभी से चलाम असुरा करके इस और को चालूर करने की प्रियास करेंगे और प्रियास रख भी है कि यह समस्या जल्द से जल्द समाप्त हो जाए